नमस्ते एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। मेरा नाम है राजीव यादव और आज हम लोग बात करने वाले हैं एक एक की तरफ से। एक तो बोलने में भी इतनी दिक्कत होती है ना, एक एक के ब्रांड की तरफ से, हाँ ये बेटर है, ऐसे ठीक है। एक एक के ब्रांड की तरफ से अल्फा वीटेक्स लॉन्च हो चुके हैं। अब ये चार वर्जन में लॉन्च हुए हैं, नाम में अल्फा है तो ये प्रूव भी करते हैं कि अल्फा ही है एक्चुअली में। चार वॉट, पाँच वॉट, आठ वॉट और दस what, literally बोल रहा हूँ वॉट बोल रहा हूँ, मिली वॉट नहीं बोला मैंने। इतने वॉट के इन्होंने वीटेक्स लॉन्च करे हैं और हद से ज़्यादा पावर होती है एक वीटेक्स के लिए इतनी, क्योंकि हमने 400 मिली वॉट तक के वीटेक्स सुने होंगे, इवन वन what, दो वॉट तक के हमने वीटेक्स सुने हैं, बट इन्होंने हद पार कर दी भाई इतनी ज़्यादा पावर को प्रोवाइड करके। और ये किन के लिए बेस्ट रहेंगे किन के लिए नहीं, ज़रा वो भी हम बात कर रहे थे। और एक और चीज़, हमारे पास ये जो ई एल आर एस का लिंक होता था, मतलब मॉड्यूल है फॉर एग्जांपल, तो हम लोग सोचते थे यार क्या फ़ायदा अपने ड्रोन्स को इतनी दूर तक उड़ा के, क्योंकि ये इसकी रेंज तो बेस्ट होती है, पच्चीस किलोमीटर तक की हमें रेंज मिलेगी, तो क्या फ़ायदा यार। लेकिन क्योंकि हम अपने ड्रोन्स को तो उड़ा लेंगे, लेकिन हमें fpv के वही नहीं मिलेगी, फीडबैक ही नहीं मिलेगी यार। हम अपने गॉगल्स में वो पुराने टीवी की तरह वो देख रहे होंगे ब्लर ब्लर, तो क्या फ़ायदा होगा। लेकिन अब ऐसा नहीं है, इन वीटेक से आपको और अच्छी बेटर रेंज मिल सकती है। तो ये किन के लिए बने, किन के लिए नहीं बने, इनके स्पेसिफिकेशंस, वो सारी ज़्यादा बातें कर लेते हैं। तो यार चारों के चारों वीटेक्स एग्जैक्टली डिट्टो सेम है देखने के मामले में, डायमेंशंस और वेट इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं। जो अंदर सॉफ्टवेयर चेंजेस कर रखे हैं वो तो अलग है ही है, ऑफकोर्स सी बात है, क्योंकि उसी के बाद इनमें वॉट्स का डिफरेंस आता है। बट डायमेंशंस की बात करें तो इसमें आपको फिफ्टीन एम एम की हाइट मिलती है, थर्टी सिक्स एम एम की आपको इसमें चौड़ाई मिलेगी और अड़सठ एम एम की, सिक्सटी एट एम एम की आपको लेंथ मिलती है। डायमेंशंस के मामले में किसी भी एक नॉर्मल जो हमारा थर्टी बाई थर्टी का स्टैक भी होता है जो हम यूज़ करते हैं, उससे भी डबल है, बहुत ज़्यादा बड़ी है डायमेंशन के मामले में। एंड वेट भी बता दें, वेट फोर्टी एट ग्राम है, चारों का वेट सेम है, ठीक है, फोर्टी एट ग्राम से कुछ ज़्यादा ही होता है यार। एंड इसका एक भी, इसमें एक और बात भी है कि मतलब इसका वेट ज़्यादा क्यों है वो आपको बताता हूँ। बट ये वीटेक्स जब आप अनबॉक्स करोगे, जब आप ख़रीदते हो, अगर ख़रीदोगे तो, तो आप इसमें आ, कोई एंटीना मत एक्सपेक्ट करना, क्योंकि एंटीना आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। इसके बॉक्स में आपको सिर्फ और सिर्फ एक वीटेक्स ही मिलेगा। एंटीना की प्रेफरेंस मेरी तरफ से तो यही रहेगी कि एक एक ब्रांड ने खुद का ही एक एंटीना लॉन्च कर रखा है, four point five D B I का उसमें आपको गेन मिलता है। तो सबसे बेस्ट प्रेफरेंस तो यही है कि आप उसी एंटीना को खरीदो। और यार इसमें आपको पिट मोड का सपोर्ट मिलता है, यानी 25 मिली वॉट की आप पावर भी सिलेक्ट कर सकते हो। इतने ज़्यादा बड़े वीटेक्स को खरीदने के बाद अगर 25 मिली वॉट की पावर यूज़ करोगे तो वो थोड़ा अजीब हो जाएगा, लेकिन आप कर सकते हो अपने भाइयों के साथ में रेस कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। एंड इसमें आपको स्मार्ट ऑडियो का सपोर्ट मिलता है, बहुत ही तगड़ी चीज़ है भाई, क्योंकि ये स्मार्ट ऑडियो ही हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं।
आप अपने गॉगल से ही इसकी पावर लेवल को चेंज कर सकते हो। अगर आपका ड्रोन उड़ रहा है तो आप बैठे बैठे यहाँ पे अपने गॉगल्स में ही चेंजेस कर सकते हो, वो आपके वीटेक्स में हो जाएंगे। प्लस जो चैनल बैंड जो भी चेंज करना आराम से कर लेना। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसका वेट 48 ग्राम्स क्यों है, थोड़ा इसलिए हैवी है क्योंकि आपको इसमें एल्यूमिनियम की हीट सिंक मिलती है और चाहिए भी भाई, इतने ज़्यादा पावर लेवल्स हैं इसके तो ये काफ़ी जल, जल्दी हीट अप हो जाएगा। एंड एल्यूमिनियम हीट सिंक के साथ में आपको एक फ़ैन भी मिलता है तो वो भी चाहिए भाई। तो बस लास्ट की दो ही चीज़ें रह जाती हैं। सबसे पहली बात इसकी प्राइस, प्राइस मुझे पहले ही बता देना चाहिए था लेकिन भूल गया, चलो कोई नहीं। प्राइस अब यहाँ पे बता देता हूँ आपका। जो इसका छोटा भाई है अल्फ़ा फोर, वो आपको पड़ने वाला है कुछ सेवेंटी नाइन डॉलर्स, यानी इंडिया में साढ़े सात आठ हज़ार रुपये तक का मिलेगा। और वीटेक्स, यार वीटेक्स में हम खर्चा कितना करते हैं, साढ़े तीन या चार हज़ार, और उतने में हमें बहुत अच्छा वीटेक्स मिल जाता है। यहाँ पे इसका जो सबसे छोटा वर्जन है वही आपको आठ हज़ार कुछ तक का मिलने वाला है। यार बहुत ज़्यादा है, एक्सपेंसिव के मामले तो बहुत है यार। और उसके बाद जो देखें हम इसका जो बड़ा भाई है अल्फ़ा टेन, वो आपको मिलने वाला है one I think one से फिफ्टी नाइन डॉलर्स कुछ है, तो इंडिया में आपको ये पंद्रह हज़ार या सोलह हज़ार का तो मिलने वाला है। बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। मैं ये नहीं कहता कि वैल्यू फॉर मनी है, वैल्यू फॉर मनी बोलना तो नहीं चाहिए यार, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही है और दोनों का साइज़ सेम है, बस अंदर कुछ सॉफ्टवेयर चेंजेस करें और उसी के लिए आपको आठ हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार कुछ के बीच में डिफरेंस मिल जाता है। ये यार थोड़ा गलत किया आप लोगों ने। अगर कोई सॉफ्टवेयर चेंज होता है तो हार्डवेयर चेंज होता है तो समझ में भी आता, बस आपने कुछ सॉफ्टवेयर चेंज करे हैं, हैं, हैं और पावर लेवल से इंक्रीज कर दिया और उसी के आप इतने ज़्यादा पैसे चार्ज कर रहे हो, ये बहुत गलत है। और लास्ट में एक और चीज़, इसमें आपको थर्टी बाय थर्टी के माउंटिंग होल्स मिलते हैं। तो ये सुन के तो आप एक चीज़ चौंक गए होगे कि हाँ यार बड़े आराम से इन्हें यूज़ करूँगा मैं तो अब अपने फाइव इंच ड्रोन्स में। ये गलती मत करना। साइज़ देखा है ना इनका, sixty eight M M length है, मुझे लगता भी नहीं है कि किसी फ्रेम में फिट आने वाले। फाइव इंच की बात कर रहा हूँ मैं, तो ना ही खरीदो तो बेटर है। और सेवन इंच और टेन इंच के अगर आप ड्रोन्स बनाते हो, बड़े वाले जो साइज़ के हैं, जो आप लंबी दूरी तक ले जाओगे, लॉन्ग रेंज होते हैं, उसमें लिथियम आयन बैटरी यूज़ करोगे, मतलब जो भी करोगे, उनके लिए ही ये मेरे लिए प्रेफरेंस है, क्योंकि उसमें आपको स्पेस ज़्यादा मिल जाएगी, तो ये वीटेक्स फिट आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और जो एक और बेस्ट ऑप्शन रहेगा, जो हमारे भाई लोग होते हैं fpv प्लेन्स उड़ाते हैं, fpv विंग्स उड़ाते हैं, उनमें तो प्लेंटी ऑफ स्पेस होती है, वहाँ पे आप इन वीटेक्स को यूज़ करो, आराम से उड़ाओ, और उनमें आपको फ्लाइट टाइम भी अच्छा मिल जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो भाई लोग इस वीडियो के लिए तो इतना ही था, थैंक यू वेरी मच. लेकिन हमें भी ज़रा सपोर्ट कर दिया करो, मोटिवेट कर दिया करो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगली वीडियो में मिलते हैं।